हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Class 4th की इंग्लिश बुक गोल्डन लीव्स का chapter number 15, Robinson Finds the Print of a Man's Foot. तो स्टूडेंट्स, ये लास्ट चैप्टर होने वाला है, तो इस चैप्टर, इस वीडियो को हम लास्ट तक देखेंगे और समझेंगे इस चैप्टर के बारे में और इसके Question Answers भी लास्ट में हम डिस्कस करेंगे। Robinson Crusoe is the main character of Daniel Defoe's novel of the same name. On a sea voyage, Robinson is shipwrecked in a storm and lands on an island with only the captain's dog and two cats. Though he is sad about his situation, he gets tools, food, arms and other supplies from the ship before it sinks. The novel goes on to tell us how Robinson spent 28 years on that island before being rescued. तो स्टूडेंट्स, ये एक नॉवल है जिसे लिखा है डैनियल डिफोज ने, ठीक है। ये नॉवल से एक चैप्टर लिया गया है जिसके मेन कैरेक्टर का नाम रॉबिन्सन क्रूसो है। और ये जो रॉबिन्सन है ये एक बार समुद्र की यात्रा में थे जब बहुत बड़ा तूफान आया और उनकी जो शिप थी वो, अ, ढह गई थी, ठीक है। और उसके बाद उस तूफ़ान के बाद जब उनकी शिप ढह गई थी तो फिर वो एक आइलैंड आ पहुँचे थे और, अ, उनके साथ क्या था, उनके साथ उनके कैप्टन का डॉग था और दो बिल्लियाँ थी। बाकी उसके अलावा, अ, इस इतनी ख़राब सिचुएशन में होने के बावजूद भी वो काफ़ी सारे टूल्स, खाना और आर्म्स, हथियार और इसके अलावा बहुत सारी सप्लाईज जो थी वो अपने श-, स-, जो श-, शिप था जो कि अब सिंक हो चुका था, यानी कि, अ, डूब चुका था, उससे निकाल के ले आए थे, ठीक है। इसके अलावा इस चैप्टर में हम देखेंगे कि कैसे रॉबिन्सन जो है, इस चैप्टर में नहीं, मेनली जो रॉब, जो नॉवल है इसमें यही देखने को मिला कि कैसे एक पर्सन रॉबिन्सन जो है वो 28 साल तक एक खाली आइलैंड में, अ, रहते हैं और वहाँ से फिर रेस्क्यू किए जाते हैं, यानी कि उन्हें कोई ना कोई आता है बचाने के लिए, यानी वो 28 साल तक बिना लोगों के और उस आइलैंड में फंसे रहते हैं। Now let's read an interesting part of the book where Robinson finds the print of a man's foot on the island. तो ये जो है, ये जो रॉबिन्सन, जो बुक का नाम था, जो नॉवल थी, ठीक है, इसका एक पर्टिकुलर चैप्टर है। तो आइए चलिए देखते हैं, पढ़ते हैं कि कैसे रॉबिन्सन को एक आदमी के पैर का निशान जो है अपने आइलैंड में दिखता है और उसके बाद फिर आगे क्या होता है। It happened one day about noon, going towards my boat, I was extremely surprised with the print of a man's foot on the shore, which was very plain to be seen on the sand. वो बताते हैं एक दिन ऐसा हुआ, लगभग दोपहर का वक्त था, मैं अपनी बोट के पास वापस जा रहा था और मैं बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता हूँ, सरप्राइज़ हो जाता हूँ ये देख करके कि वहाँ पर एक आदमी के पैर का निशान है शोर के पास। शोर यानी कि जो आइलैंड है उसके आ, किनारे पर, ठीक है, वहाँ पर वो देखते हैं, तट पर देखते हैं कि एक आदमी के पैर का निशान वहाँ पर बना हुआ है जो कि काफ़ी प्लेन है और वो मिट्टी के ऊपर दिखाई दे रहा है बड़े आराम से। आप फोटो में भी देख सकते हैं, ये रॉबिन्सन है, ये शोर है और इधर पानी है, इधर आइलैंड है और ये एक पैर का निशान यहाँ पर देखने को दिख सकता है आप सभी को। I stood like one shocked और as if I had seen a ghost. वो कहते हैं कि मैं वहाँ काफ़ी देर तक शौक की, शौक में ही खड़ा रहा और मैं इस तरह से खड़ा रहा जैसे कि मैंने कोई एक भूत देख लिया हो। I listened, I looked around me, but I could hear nothing nor see anything. वो कहते हैं कि मैं सारी जगह सुना, सुनता हूँ, आसपास कुछ है तो नहीं, मैं चारों तरफ देखता हूँ, ठीक है, और फिर तब भी मैं कुछ सुन नहीं पाता हूँ, ना ही कुछ देख पाता हूँ। I went up to a high ground to look farther. वो कहते हैं कि मैं काफ़ी दूर तक देखने के लिए, फार्दर का मतलब हो गया बहुत दूर तक देखने के लिए, मैं ज़मीन के उचले हिस्से में, हाई ग्राउंड का मतलब हो गया ऊपरी भाग में चढ़ जाता हूँ और देखता हूँ कि आसपास कुछ है तो नहीं। I went up the shore and down the shore but it was all one. वो कहते हैं कि मैं शोर के, अ, पास में, शोर से दूर हर जगह देखता हूँ पर कहीं पर कुछ भी दिखाई नहीं देता है। I could see no other impression but that one. वो कहते हैं कि मुझे, अ, और कोई अलग से इम्प्रेशन यानी कि जो छाप है पैर की वो सिर्फ वहीं दिख रही होती है और कहीं भी उन्हें, अ, उस पैर के निशान की छाप नहीं दिखती है। I went to it again to see if there were any more and to observe if it might not be my imagination. वो कहते हैं कि मैं उसके पास जाता हूँ, उस पैर के निशान के पास दोबारा से जाता हूँ, देखता हूँ कि वहाँ और कोई पैरों के निशान तो नहीं है, ठीक है। और वो कहते हैं कि, अ, उसको जब मैं देख रहा होता हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा होता है कहीं मैं, अ, इमेजिनेशन में तो नहीं है, कहीं मैं ख्याली दुनिया में तो नहीं हूँ कि मेरे को अचानक से पैर दिखने लग गए हैं, मतलब लोगों, अ, किसी का फुट दिखना शुरू हो गया है। But there was no room for that, for there was exactly the print of a foot, toes, heel and every part of the foot. वो कहते हैं पर, अ, इमेजिनेशन के लिए भी उनके दिमाग में और कोई, मतलब इमेजिनेशन की भी कोई जगह नहीं थी। क्यों? क्योंकि वो जो फुट था, जो पैर का निशान था, वो बिल्कुल प्रॉपर एक पैर का निशान था, उसमें टोज़ भी थे, यानी कि उसमें अंगूठा भी था, हील भी थी, और जो एक पैर में जो सारे हिस्से होते हैं वो सभी थे, यानी पांचों उंगलियां थी और, अ, हील भी थी पैर में, यानी एड़ी, ठीक है। How it came there and I there I know not, nor could I, uh, in the least imagine. But after several thoughts, like a man perfectly confused, I walked home to my cave, terrified to the last degree, looking behind me at every two or three steps, mistaking every bush and tree and imagining every tea, tree stump at a distance to be a man. वो कहते हैं कि मैं, अ, जब वहाँ पर था।
ठीक है, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, मैं कुछ इमेजिन भी नहीं कर पा रहा था, मेरे दिमाग में भी कुछ नहीं चल पा रहा था। और आ, कुछ देर वहाँ सोचने के बाद, जैसे कि एक परफेक्टली एक मैन जो कि कंफ्यूज वहाँ पे था, क्योंकि वो अभी तक उस आइलैंड में अकेला रह रहा था, ठीक है, वो अट्ठाईस साल तक उस आइलैंड में अकेला था और वहाँ पर उसे कोई भी इंसान जैसा कुछ भी नहीं दिखा था। और अचानक से उसे ये एक पैर के जो निशान थे वो दिखने लगे थे, वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज था, ठीक है। तो वो क्या सोचता है, वो कहता है कि मैं वापस से अपनी केव यानी जो उसने गुफा बनाई हुई होती है उस आइलैंड में, उसकी तरफ वापस वॉक करना शुरू कर देता हूँ। मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ होता हूँ, जितना मतलब मैं डरा हो सकता था उतना ज़्यादा मैं भयभीत होता हूँ। जबकि इस सिचुएशन में क्या होना चाहिए कि वो इतने सालों से उस आइलैंड में अकेला है, ठीक है, और उसको कोई बचाने वाला भी नहीं है, तो उसको तो ये पैर के निशान दे करके खुश होना चाहिए, पर उसको एक पैर का निशान दे करके उसको एक डर जैसा फील हो रहा है, ठीक है। और वो जो डर है वो बहुत ज़्यादा है। और जब जब वो आगे अपनी केव की तरफ चल रहे होते हैं तो वो क्या करते हैं, जब वो दो तीन स्टेप्स भी ले रहे होते हैं तो भी वो पीछे की तरफ घूम घूम के देख रहे होते हैं कि कहीं उनको कोई फॉलो तो नहीं कर रहा। और कई बार तो वो गलती से जैसे कोई बुश है, कोई झाड़ है, ठीक है, उसको भी वो इंसान ही समझ ले रहे होते थे, ठीक है। जैसे कोई भी आवाज़ आ रही है तो उनको लगता था कोई उनको फॉलो तो नहीं कर रहा है। जो पेड़ होते थे उन वो इमेजिन कर रहे थे कि हर जो पेड़ का जो तना है, ठीक है, वो एक इंसान की तरह उनको आ, समझ में आ रहा था, यानी उनके इमेजिनेशन में एक तरीके से देखा जाए तो डर भर चुका था। When I came to my cave, I ran into it like someone who is being followed. वो कहते हैं कि जैसे ही मैं अपनी केव में आया, मैं एकदम भाग करके उसके अंदर घुस गया, जैसे कि ऐसा आ, उनको लगा जैसे उन्हें कोई, मतलब वो उन्होंने ऐसा एक्सप्रेशन दिखाने की कोशिश करी कि जैसे उनका कोई पीछा कर रहा है और वो डर के मारे अपनी गुफा के अंदर घुस गए हैं। I did not sleep that night. वो कहते हैं मैं उस रात सो भी नहीं पाया था, यानी वो इतने डरे हुए थे कि वो सिर्फ विचारों में, सोच में ही थे कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, और इन्हीं सब चीज़ों की वजह से वो सो भी नहीं पाए थे। I fancied it must be a devil for how should any other thing in human shape come into the place. वो कहते हैं कि मैं पूरी रात सोचता रहा कि हो सकता है ये किसी डेविल के पैर हो, डेविल यानी कि किसी राक्षस के पैरों के निशान हो, क्योंकि कोई भी इंसान जैसी शेप, इंसान जैसा देखने वाला आ, कोई भी शरीर कैसे इस जगह पर आ सकता है, क्योंकि वहाँ पर आज तक तो कोई आया नहीं था, वही अकेले वहाँ पर रह रहे थे। तो ये सारी चीज़ें उनको दिमाग में आ रही थी कि वो हो सकता है किसी डेविल का पैर का निशान हो। There was the where was the vessel that brought them. और वो कहते हैं कि अगर वो एक इंसान भी था या कोई भी था तो जिस भी व्हीकल से वो आए थे, यानी वेसल का मतलब हो गया, अब पानी में तो आप शिप से ही आओगे है ना, तो वेसल का मतलब यहाँ पर बोट हो गया या वेसल हो गया, ठीक है, तो ये इसका मतलब वेसल हो गया। तो वो कहते हैं कि कहाँ पर वो वेसल है जो कि उन्हें उस तट पर लेकर के आया था। I then concluded that it must be some more dangerous creature. वो कहते हैं कि फिर मैंने निष्कर्ष निकाला इन सारी सिचुएशन को देख करके कि हो सकता है ये बहुत ज़्यादा भयानक कोई क्रीचर है, भयानक चीज़ है जो कि वहाँ आ चुकी है। That it must be some of the savages of the mainland opposite who had wandered uh, out to sea in their can in their canoes and either driven by the currents or by opposite winds had made the I had made the island and had been on shore but were gone away again to sea. वो कहते हैं कि हो सकता है कि ये जो जो पैर के निशान है किसी सैवेज के हो। सैवेज का मतलब हो गया जो ट्राइबल कम्युनिटी होती है, ठीक है, जो सिर्फ आइलैंड्स में ही रहते हैं, जिनका जो सोशलाइज नहीं करते हैं लोगों के साथ, मतलब लोगों के साथ मिलते जुलते नहीं हैं, ठीक है, तो ऐसे लोग हो सकता है हो जो कि ऑपोजिट मेन लैंड जो कि दूसरी तरफ का किनारा है, मतलब दूसरे आइलैंड का जो नाम है उसको मेन लैंड बताया जा रहा है यहाँ पे, कि दूसरी तरफ से आए हों हो सकता है और वो यहाँ आकर के भटक गए हों, ठीक है, और हो सकता है कि उन्हें जो पानी है, हवाएं हैं, वो यहाँ तक ले आई हों उनकी बोट, ठीक है, और इस वजह से वो इधर आ गए हों शोर तक और फिर वो वापस से नदी में वापस चले गए हों। While these thoughts were rolling in my mind, I was very thankful that they did not see my boat, by which they would have concluded that some inhabitants had been in the place and perhaps have searched farther for me. वो कहते हैं कि जब ये सारे विचार मेरे मन में चल रहे थे तो मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल था। मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल इसलिए था कि उन लोगों ने मेरी बोट को नहीं देखा। अगर वो बोट को देख लेते तो वो कंक्लूड करते कि यहाँ पर कई लोग रहते हैं और शायद वो मुझे ढूंढने के लिए अंदर तक भी चले आते। Then terrible thoughts troubled my imagination about their having found out my boat. फिर वो कहते हैं कि उसके बाद तो मेरे दिमाग में और भी भयानक ख्याल आने शुरू हो गए थे कि अगर उनको मेरी बोट मिल जाती तो क्या होता। They would then come again in greater numbers. वो कहते हैं अगर उन्हें मेरी बोट दिख जाती तो उसके बाद वो और ज़्यादा तादाद में इस आइलैंड में आ जाते, ठीक है। ग्रेट नंबर्स का मतलब हो गया और ज़्यादा लोग इस आइलैंड में मुझे ढूंढने के लिए आ जाते। And if it should happen that they should not find me, yet they would find my enclosure. They would destroy all my corns and carry away all my flocks of the tame goats, and I should perish at last for mere lack of something. तो कहते हैं कि अगर ऐसा हो जाता कि अगर वो मुझे ढूंढ लेते या फिर वो सोचते कि अगर वो लोग अंदर तक चले आते और मुझे ढूंढ ना पाते तो क्या करते, वो मेरे एनक्लोजर तक चले आते, ठीक है, यानी कि मैं जहाँ रह रहा हूँ वहाँ तक चले आते, मेरे सारे कॉर्न की फसल को डिस्ट्रॉय कर देते, मेरे सारे फ्लॉक, फ्लॉक का मतलब हो गया झुंड, मेरे सारे गोट्स का जो झुंड है उन्हें ले जाते हैं, ठीक है, जो उन, उन्होंने बकरियाँ भी पाल रखी थी वहाँ पर अपने लालन पालन के लिए, दूध के लिए, मीट के लिए, ठीक है। तो टेम का मतलब हो गया जो कि जिनको आप पालते हैं, ठीक है, जो पालतू होती हैं, तो उनको भी वो ले जाते। और इसके अलावा मेरे पास क्या रह जाता, मेरे पास कुछ भी नहीं रह जाता, मैं थोड़ी सी चीज़ों में ही मेरे को अपना गुजारा करना पड़ता। I resolve for the future to have bare hand, to have beforehand corn for two or three years so that whatever might come I would, I might not perish for what, for want of bread. वो कहते हैं कि उन्होंने तो फ्यूचर के बारे में भी सारे सॉल्यूशंस निकाल करके रखे हुए थे। क्या क्या थे वो, उन्होंने पहले से ही कॉर्न यानी भुट्टे की फसल दो तीन सालों तक की, मतलब आगे आने वाले दो तीन साल तक के जो भुट्टे हैं वो भी उन्होंने उगा करके रखे हुए थे कि कोई भी कैसी भी कंडीशन आ जाए, कैसी भी सिचुएशन पड़ जाए, एटलीस्ट उनके पास खाने के लिए पर्याप्त अनाज होना चाहिए और उन्हें मतलब रोटी के लिए, उन्हें अनाज के लिए उन्हें परेशान ना होना पड़े। One early morning, lying in my bed and filled with thoughts about the danger from the appearance of savages, I found myself discomforted very much. वो कहते हैं एक दिन सुबह सुबह मैं अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था, मेरे दिमाग में बहुत सारे विचार चल रहे थे कि किस कितना खतरा हो सकता है उन जो सैवेजेस हैं उनके आने की वजह से, और यही सब सोच करके वो बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्टेड थे, बहुत ज़्यादा परेशान वो फील कर रहे थे। I recall the words from the Bible that I could call upon. वो कहते हैं कॉल अपॉन गॉड, वो कहते हैं कि मुझे तभी बाइबल के कुछ शब्द जो हैं वो याद आए जिससे कि मैं भगवान का ध्यान लगा पाऊँ। Upon this rising cheerfully out of my bed, my heart was not only comforted, but I was guided and encouraged to pray earnestly to God. वो कहते हैं कि जब मैंने भगवान की प्रार्थना करी तो मेरा जो माइंड था वो बिल्कुल शांत हो गया, मैं बहुत खुशी खुशी अपने बिस्तर से उठा, मेरा हार्ट अब बिल्कुल कंफर्ट हो चुका था, मुझे बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिली, मुझे गाइडेंस मिली भगवान की प्रार्थना करने के बाद। When I had done praying I was it was impossible to express the comfort it gave me. वो कहते हैं कि जब मैंने प्रार्थना कर ली तो मुझे इतना ज़्यादा कंफर्ट मिला जिसको मैं बता भी नहीं सकता। यानी अभी तक इतने दिनों से वो इतनी ख़राब सिचुएशन में थे, वो इसी थॉट में थे कि उनके ऊपर ख़तरा है और वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, उनके ऊपर उनके दिमाग में अलग अलग ख्याल आ रहे थे, उन ख्यालों की वजह से वो रात भर सो भी नहीं पा रहे थे, ठीक है। उन्हें अपनी जान का खतरा मेनली महसूस हो रहा था किन लोगों से, जो कि अनसिविलाइज्ड लोग थे, जो कि सैवेजेस थे। वो, उनको लग रहा था कि कोई अनसिविलाइज्ड लोग हैं, ठीक है, वो आ गए हैं और वो शायद उन्हें मार भी डालें। तो ये सब का, इन सब चीज़ों का डर उन्हें लग रहा था, इसी वजह से वो भगवान से प्रे कर रहे थे और इन सब चीज़ों की वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा कंफर्ट भी फील हुआ था। In the middle of these reflections, it came into my thought one day that all this might be a mere imagination of my own and that this foot might be the print of my own foot when I came on shore from my boat. वो कहते हैं जब ये सारी चीज़ें मैं सोच रहा था तभी अचानक से मेरे दिमाग में ख्याल आया कि हो सकता है कि एक दिन आ, मैं आ, अब अपनी इमेजिनेशन में ये चीज़ सोच रहे थे कि ये मेरा ही फुट हो और मैं किसी दिन आ, किनारे पर गया होऊंगा और फिर ये जो फुट का निशान है वो मेरा ही रहा होगा। This cheered me up on a little. कहते हैं ये सोचने के बाद मुझे लगा कि हाँ, थोड़ा सा उन्हें कंफर्ट फील हुआ, उन्हें खुशी महसूस हुई कि चलो ठीक है, ये तो मेरा ही निशान है। मतलब वो खुद को ही आ, अच्छा महसूस कराने के लिए पॉजिटिव चीज़ें सोच रहे थे। Again, I considered also that I could by no means tell for certain where I had trod and where I had not. फिर दोबारा से उनके दिमाग में ख्याल आने लग गया कि कैसे वो उस जगह पर जा सकते हैं, मतलब कि ए मतलब वहाँ पर उनका एक पैर का निशान वहाँ पर कैसे हो सकता है, ठीक है, जहाँ पर वो गए भी नहीं हैं। मतलब होने चाहिए तो दोनों पैर के निशान होने चाहिए। उनके दिमाग में ये आने लगा था कि कैसे एक ही पैर के निशान वहाँ पर अचानक से आ गए हैं और मैं उस जगह पर गया भी नहीं हूँ। Now I began to take courage and to look out again, for I no, for I had not stared out of my cave for three days and nights, so that I began to run out of food. वो कहते हैं अब जब मेरे अंदर करेज आ चुका था, मेरे अंदर साहस आ चुका था, तो मैंने बाहर निकल कर के देखा, ठीक है, क्योंकि आ, मैं अपनी गुफा से तीन दिन तक और तीन रातों तक बाहर ही नहीं निकला था और मेरे पास अब खाना भी ख़त्म हो रहा था। यानी कि जो रॉबिन्सन है वो इतने ज़्यादा डर गए थे पैरों के निशान देख करके कि वो अपने ख्यालों में इतने दिन तक पड़े हुए थे अपनी गुफा के अंदर, अपनी गुफा को छोड़ करके वो तीन दिन तक वो निकले ही नहीं थे, ठीक है। और अब जब उन्होंने भगवान की प्रार्थना करी थी, सारी बातें पॉजिटिव पॉजिटिव सोच ली थी, तो फिर उनके अंदर विश्वास आया था कि चलो मैं बाहर निकलता हूँ। I had little or nothing inside the cave but some barley cakes and water. वो कहते हैं कि मेरे पास ज़्यादा कुछ बचा नहीं था, मेरे पास मेरी केव के अंदर कुछ बार्ली केक्स थे, ठीक है, बार्ली का मतलब हो गया बाजरे की रोटियां थी और कुछ पानी मेरे पास केव के अंदर था। Then I knew that my goats wanted to be milked too, which usually was my evening activity. वो कहते हैं और मुझे ये भी पता था कि मेरे जो गोट्स हैं उनका दूध भी मुझे निकालना है, क्योंकि वो ये काम जो है डेली शाम में किया करते थे। वो शाम की एक्टिविटी थी, तो उन्हें ये था कि हाँ मुझे ये काम भी अपना करना है, क्योंकि वो तीन दिन से बाहर ही नहीं निकले थे। Encouraging myself with the belief that this was nothing but the print of one of my own foot feet, I began to go out again and went to my country house to milk my flock. कहते हैं कि जब मुझे मेरे अंदर साहस आ गया, मैंने ये विश्वास कर लिया कि हाँ ये तो कुछ भी नहीं है, तो सिर्फ मेरे ही पैरों के निशान हैं, तो मैं अब बाहर निकलना मैंने शुरू कर दिया था। और मैं अपने कंट्री हाउस में, कंट्री हाउस मतलब जो जहाँ पर वो अपनी भेड़ बकरी बांधते थे, वहाँ पर उन्होंने जाना शुरू कर दिया और उनको मिल्क भी करना शुरू कर दिया, यानी उनका दूध भी निकालने जाने वो दोबारा से शुरू कर दिया उन्होंने। Though I did often look behind me and was ready every uh, now and then to lay down my basket and run for my life. वो कहते हैं कि हाँ, हालांकि उनके अंदर करेज तो आ चुका था कि वो बाहर निकलना शुरू कर दिया था, पर फिर भी वो अभी भी पीछे मुड़ मुड़ करके हमेशा ही देखा करते थे कि अगर अचानक से कोई आ जाए तो वो अपनी बास्केट को रख करके अपनी जान को बचाने के लिए वहाँ से भाग जाएं। यानी कि अभी भी उनके दिमाग में ये डर बसा हुआ था कि कोई ना कोई उस आइलैंड में मौजूद है। यानी वो सिर्फ अपने आप को पॉजिटिव सोचने के लिए सिर्फ ये कह रहे थे कि उन्होंने जो पैर के निशान देखे थे वो शायद उन्हीं के थे, और फिर बाद में सोच लिया था कि अब सब कुछ ठीक है, पर फिर भी मन में उनके अंदर से डर अभी भी भरा हुआ था कि कोई ना कोई उनका शायद पीछा कर रहा है। However, I went down two or three days and having seen nothing. फिर कहते हैं कि हालांकि तीन दो तीन दिन बीत चुके थे और उन्होंने अभी तक भी कुछ नहीं देखा था। I began uh, to be a little bolder and to think there was really nothing in it but my own imagination. उन्होंने अब सोचना शुरू कर दिया था, ठीक है, कि ये तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ मेरी uh, खुद की ही इमेजिनेशन है और कुछ भी गलत नहीं है, यानी आइलैंड में कोई भी नहीं है, ये मेरे ही पैरों के निशान है, वो ये सोचना उन्होंने शुरू कर चुके थे। But I could not persuade myself fully of this till I should go down to the shore again and see my and see this print of foot and measure it by my own and see if there was any similarity. पर वो अभी भी खुद के ऊपर खुद को परसुएड यानी खुद को विश्वास नहीं दिला पा रहे थे पूरी तरीके से, ठीक है। तो उनके दिमाग में क्या चल रहा था कि वो दोबारा से शोर में शोर के पास जाएं और वहाँ पर जा कर के उस उन पैरों के निशानों को, उस पैर के निशान को देखें, उसको नापें और देखें कि क्या क्या सिमिलैरिटी है उनके पैर में और उस पैर जो पैर का निशान वहाँ बना हुआ है उसमें। When I went down to the shore, it seemed certain that it could not have been possibly It could it could not have possibly been anywhere near the footprint. तो कहते हैं कि जब मैं शोर के पास पहुंचा तो मेरे को ये यकीन हो गया कि मैं उस फुटप्रिंट के आसपास भी वहाँ पर नहीं गया था। Secondly, when I came to measure the mark of my own foot, I found my foot not so large by a great deal. वो कहते हैं कि जब मैं उस पैर के निशान को नापा अपने पैर से, तो मैंने ये पाया कि मेरा जो पैर का निशान है वो मतलब उनका खुद का जो पैर है वो छोटा है और जो पैर का निशान वहाँ बना हुआ है वो बहुत काफ़ी बड़े साइज़ का है। But these things filled my head with new imaginations and made me nervous. अब ये दोनों ही बातें, पहली बात ये कि वो उस पैर के निशान के आसपास भी नहीं गए थे उस दिन, और इसके अलावा कि जो पैर का निशान है वो भी उनके पैर के निशान से मैच नहीं कर रहा है। ये दोनों ही चीज़ों की वजह से अब उनके दिमाग में नए नए ख्याल आने दोबारा से शुरू हो गए थे और फिर से वो नर्वस फील करना शुरू कर दिया था उन्होंने। I went home again filled with the belief that some man or men had been on the shore there. तो वो कहते हैं जब वो वापस से घर पहुंचते हैं तो उन्होंने अपने दिमाग को में ये भर लिया कि हो सकता है कोई आदमी या कई आदमी उस दिन वहाँ शोर पे आए होंगे, और in short that the island was inhabited. I did not know what steps to take for my security. वो कहते हैं कि पर वो बिल्कुल आ, उन्होंने आ, उनके दिमाग में ये था कि मतलब ये जो भी सिचुएशन चल रही थी कि हो सकता है कोई एक आदमी हो या बहुत सारे आदमी हो जो उस दिन शोर पर आए रहे हों, तो उनके दिमाग में ये था कि हो सकता है, अब वो पॉजिटिव क्योंकि सोचना शुरू कर चुके थे तो उनके मन में ये था कि हो सकता है कोई आइलैंड पे और भी कोई लोग रहते हैं जो उस तरफ ना आते रहे हों, ठीक है। तो उनको ये लगा कि उनको ये ये नहीं पता था कि उन्हें अपनी सिक्योरिटी सिक्योरिटी करने के लिए क्या क्या स्टेप्स लेने चाहिए। Oh what ridiculous decision people take when they are filled with fear. वो कहते हैं कि कितने ख़राब ख़राब डिसीजंस लोग ले लेते हैं जब वो डरे हुए होते हैं। It takes away their power of thinking, और डर की वजह से उनके जो सोचने की जो क्षमता होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। The first thing I proposed to myself was to throw down any enclosures and uh, turn all my tame cattles wild into the woods in case the enemy should find them, and then frequent the island in search of the same. Then the simple thing of digging up my two cornfields in case they should find such a grain there, and still be prompted to frequent the island. Then to demolish my cave and tent that they might not see any remains of inhabitation and be prompted to look farther in order to find out the person's location. अब क्योंकि ये स्टेटमेंट बहुत बड़ी है तो हम इसको टुकड़ों टुकड़ों में समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ उन्होंने क्या प्रपोज करी, उन्होंने ये सोचा कि जितने भी एनक्लोजर्स हैं, यानी जितने भी जो भी किवाड़ हैं, जो भी दरवाजे हैं, जहाँ पे भी उन वो अपने प्रोटेक्शन करते रहे होंगे, ठीक है, जंगली जानवरों से भी या फिर जो कुछ भी, उनको वो आ, वापस से मतलब फेंक देंगे, ठीक है, उनको वो जो भी जो, जो भी रास्ते हैं उनको वो ब्लॉक कर देंगे। इसके अलावा सारी अपने जो कैटल्स हैं, जो भी अपने पालतू जो जानवर उन्होंने पाले हुए हैं, उन्हें जंगलों में छोड़ देंगे। अगर कोई एनिमी उन्हें पकड़ भी लेता है तो वो फ्रीक्वेंटली आइलैंड में आना शुरू कर देंगे उनको ढूँढने के लिए। तो फिर उन्होंने ये सोचा कि जो सिंपल थिंग है क्या, कि उन्होंने गड्ढा करना शुरू किया दो कॉर्न फील्ड्स में, यानी कि दो जो कॉर्न के मैदान थे उनमें उन्होंने गड्ढा करना शुरू किया। फिर वो कहते हैं in case they should find such a grain there, वो कहते हैं अगर उन्हें वो जो कॉर्न है वो वहाँ मिल जाएंगे तो वो अब उस आइलैंड में और जल्दी जल्दी आना शुरू कर देंगे। Then to demolish my cave and tent, और फिर वो कहते हैं कि फिर उसके बाद वो मेरी केव और टेंट को भी तोड़ देंगे। That they might not see any remains of habitation, और फिर उन्हें वहाँ पर कोई भी आ, आ, उन्हें ये भी नहीं लगेगा कि वहाँ पर कोई रह रहा है। And be prompted to look farther, और उसके बाद फिर वो अंदर भी और भी गहराई में, जंगलों की गहराई में जाने को जा, जाने को उनका मन करेगा, ठीक है। और फिर कोई जो भी पर्सन के लोकेशन है उसको वो फाइंड करने की भी कोशिश करेंगे। These were the subjects of the first night's thought after uh, I was come home again. तो वो कहते हैं कि यहाँ पर थोड़ी सी इंग्लिश गलत है, I was come home again नहीं होगा, I came home again होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि आ, ये जो सारे ही थॉट्स थे कि वो जंगलों में फेंक देंगे अपना, सॉरी जंगलों में अपनी बकरियों को भेज देंगे, इसके अलावा एंक्लोजर्स को थ्रो कर देंगे, गड्ढे खोद देंगे, उनका अनाज ढूंढ लेंगे, उनके घर को डिमोलिश कर देंगे, ठीक है। तो ये जो भी थॉट्स थे उनके दिमाग में, ये सब पहली रात को आ रहे थे जब वो वापस अपने घर लौटे थे। Thus fear of danger is ten thousand times more terrifying than danger itself when obvious to the eyes. वो कहते हैं कि जो डर का जो जो डेंजर का जो फियर होता है, ठीक है, यानी ख़तरे का जो डर होता है वो दस गुना ज़्यादा होता है उस ख़तरे से, ठीक है। यानी ख़तरा हो सकता है बहुत छोटा सा हो, पर उसका जो डर है वो दस हज़ार गुना ज़्यादा होता है जब हमारी आंखों के सामने नहीं होता है। This confusion of my thought kept me awake all night, और ये जो कन्फ्यूजन थे इसकी वजह से भी मैं रात भर जागा रहा। But in the morning I fell asleep, पर सुबह के वक्त मुझे नींद आ गई। I slept very well and woke up much better than I had ever been before. कहते हैं कि मैं उसके बाद जब उन्हें नींद आ गई थी तो फिर वो बहुत आराम से सोए। जब वो उठे तो वो बहुत बेटर फील कर रहे थे और इससे पहले इतना उन्हें अच्छा महसूस नहीं हुआ था इतने दिनों में।
And now I began to think calmly, और अब मैंने बहुत ध्यान से सोचना शुरू कर दिया था। Upon discussion with myself, I concluded that this island was not so entirely abandoned as I might imagine. अब उन्होंने ये सोचा, वो जब खुद से ही बातें करते थे क्योंकि उनके पास तो कोई था नहीं बात करने के लिए, तो खुद से ही जब उन्होंने विचार विमर्श किया उनके थॉट से, तो उन वो निष्कर्ष पे पहुँचे कि हो सकता है कि ये आइलैंड जो है पूरी तरीके से खाली नहीं है। अबैंडन का मतलब हो गया खाली होना, ठीक है, पूरी तरीके से खाली नहीं है और हो सकता है वहाँ पर और भी लोग रहते हों। That although there was no stated inhabitants who lived on the spot, some people may come here accidentally and leave upon non not seeing any living creature. कहते हैं कि हालांकि जब आ, क्योंकि वहाँ पर और भी लोग हो सकता है उनके हिसाब से क्या पता रहते हों, तो कोई ना कोई इंसान इस तरफ आ गया हो एक्सीडेंटली, और अगर उसको कोई ना दिखा हो तो शायद वो वहाँ से लौट भी गया हो जब उसे कोई ना दिखा हो तो। Now I began to repent that I had dug my cave so large. वो कहते हैं कि अब मुझे बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील हो रहा था, बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा था कि मैंने अपनी जो केव है उसको इतना गहरा खोद डाला है। डग का मतलब हो गया खोद डाला है, ठीक है। Upon maturely considering this, therefore I decided to build me a second wall in the manner of a semi circle at a distance from my wall. वो कहते हैं कि जब मेरे को ये चीज़ समझ में आई तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं जो अपनी केव है उसके बाहर एक दूसरी वॉल बनाऊंगा, ठीक है, और वो सेमी सर्कुलर शेप में रहेगी जो कि मेरी मेन वॉल से कुछ दूरी पर रहेगी। Just where I had planted a double row of trees about twelve years ago. और वो जो सेमी सर्कुलर वॉल है वो कहाँ रहेगी, उसी जगह जहाँ पर बारह साल पहले उन्होंने ट्रीज़ लगाए थे रोज़ में, ठीक है। So that I had now a double wall. तो इनका ऐसा करने का मतलब सिर्फ मकसद यही था कि उनके पास अब डबल वॉल हो जाए। डबल वॉल का मतलब हो गया दो दीवारें, दो दीवारें यानी दो डबल प्रोटेक्शन, ठीक है। And my outer wall was made thick with the piece of timber. वो कहते हैं कि मेरी जो आउटर वॉल थी जो कि बाहर की तरफ थी, मैंने उसको थिक बना दिया था टिम्बर यानी लकड़ियों का इस्तेमाल करके। Old cables and everything I could find off to make it strong. और टिम्बर के साथ साथ उन्होंने पुरानी केबलें और जो भी सामान उन्हें मिल रहा था बांधने वाला, उन सभी सामानों को लेकर के उन्होंने बहुत मजबूती से उस वॉल को बना दिया था। Having it in seven little holes about as big as I might put my arms out at. कहते हैं कि उनमें उन्होंने होल्स भी बनाए थे, ठीक है, सेवन लिटिल होल्स बनाए थे, और वो जो होल्स थे उनमें से ऐसा था कि उनमें से वो अपना आर्म जो है वो पूरा निकाल सकें, ठीक है।
On the inside of this, I thickened my wall to about 10 feet thick with continually bringing mud out of my cave and laying it at the foot of the wall and walking upon it. वो कहते हैं कि जब वो अंदर आए, ठीक है, उस वॉल के अंदर वाले हिस्से में उन्होंने थिकिंग थिकनिंग करनी शुरू करी। कैसे? उन्होंने 10 फीट तक थिकनिंग करी थी अपनी केव के अंदर, यानी केव के अंदर की भी जो दीवार है वो उसको 10 फीट तक मोटा कर दिया था और उस जो फर्श था उस पर भी वो चल चल करके उसमें मिट्टी डालनी उन्होंने शुरू कर दी थी। Through the seven holes I planned to plant the muskets of which I took notice that I had got seven on shore out of the ship. वो कहते हैं कि उनके पास मस्केट्स थे। मस्केट का मतलब हो गया छोटी छोटी बंदूकें, ठीक है, जिनमें बहुत लंबे बैरल्स होते हैं, जैसे जहाँ से गोली निकलती है ना, वो जो गोली निकलने का रास्ता होता है वो बहुत पतला सा होता है, बहुत लंबा होता है, ठीक है, तो उसको मस्केट्स बोलते हैं। तो कहते हैं कि जो सेवन होल्स उन्होंने किए थे वहाँ पर उन्होंने बंदूकें लगा दी थी, ठीक है, जो कि वो शिप से लेकर के आए थे। These I planted like my cannon and filled them into frames that held them like a carriage so that I could fire all the seven guns in two minutes time. वो कहते हैं कि जब उन्होंने ये जो मस्केट्स यानी छोटी छोटी गन्स को उन्होंने इस तरह से प्लांट किया था कि वो बिल्कुल तोप की तरह लग रही थी। कैनियन का मतलब हो गया तोप, बिल्कुल तोप की तरह बना दिया था उन्होंने जो छेद थे उसमें इन मस्केट्स को लगा करके, और इस तरीके से फिट कर दिया था कि जैसे एक गाड़ी में लगी होती है, कैरेज में, यानी कि जो बग्घी होती है, ठीक है, उसमें जैसे लगी होती है उस तरीके से उन्होंने उसको बांध भी दिया था। फिर वो बताते हैं कि इन्होंने इसको इस तरीके से बांधा था कि ये सातों जो गन्स थी वो दो मिनट में के समय में चलाई जा सकती थी। I spent many months finishing this wall and never thought of myself as safe until it was done. अब आ, उन्होंने जो वॉल बनाई थी उसको बहुत महीनों तक बनाते रहे थे और जब तक वो पूरी तरीके से बन नहीं गई थी तब तक उन्हें इतना ज़्यादा सेफ नहीं फील होता था। When this was done, I dug all the ground outside my wall with the help of stakes or sticks, leaving a pretty large space between them and my wall, that I might have room to see my enemy and they might have no shelter if they attempted to approach my outer wall. फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी जो आउट जो अपने जो केव के बाहर की जो वॉल थी उसके बाहर बहुत बड़ा सा गड्ढा बना दिया, ठीक है, गड्ढा बना दिया, चारों तरफ से गड्ढा बना करके क्या किया, उसके स्टिक से गड्ढा बनाया था, मतलब लकड़ी से खोद खोद करके गड्ढा बना दिया। इसके पीछे का मकसद ये था, इसके पीछे का मकसद सिर्फ इतना था कि जो उनके एनिमीज़ हैं वो डायरेक्टली उनकी वॉल के पास ना आ पाए, वो बहुत दूर रहें उनकी वॉल से, ठीक है, और वो भी आसानी से उन जो एनिमीज़ हैं उनको वो देख पाएँ। Thus, in two years' time, I had a thick grove, and in five or six years' time, I had a small, thick forest before my dwelling, growing so monstrously thick and strong that it was indeed perfectly impassable. फिर लगभग दो साल में उनके जो आउटसाइड जो उन्होंने वॉल्स बनाई थी, ठीक है, वो पूरा एक तरीके से ग्रूव की तरह हो चुका था। ग्रूव यानी कि एक बहुत बगीचा जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो एक थिक बगीचे की तरह में में कन्वर्ट हो गया था। और पाँच से छः साल में ही वो इतना ज़्यादा डेंस हो गया था कि उसके अंदर घुसने से पहले ही मतलब कोई उसको पास भी नहीं कर सकता था। वो इतना ज़्यादा उन्होंने स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन अपने चारों तरफ बना ली थी और वो बहुत ज़्यादा मॉन्स्ट्रस दिखती थी, यानी बहुत ज़्यादा भयानक दिखती थी वो wall. And no man of what kind could ever imagine that there was anything behind beyond it, much less a habitation. और uh, कोई भी इंसान, कोई भी uh, व्यक्ति जो भी वहाँ आए, ठीक है, कैसा भी दिखता हो, वो ये इमेजिन ही नहीं कर सकता कि उस वॉल, मतलब ये जो इतना मोटा सा उन्होंने घना सा अपना खुद का एक जंगल सा, जंगल के अंदर जंगल क्रिएट कर डाला था, इतना कंस्ट्रक्शन कर करके, वॉल्स खड़ी कर करके, ठीक है, कि कोई इंसान इमेजिन भी नहीं कर सकता कि इतने घने प्रोटेक्शन के अंदर कोई रह रहा होगा। As for the way which I proposed to myself to go in and out, for I left no obvious way, it was by the use of two ladders. So when the two ladders were taken down, no man living could come down to me without doing uh, himself harm. फिर अब क्योंकि उन्होंने पूरी तरीके से उसको कवर तो कर दिया था, अब क्योंकि उनको खुद को भी बाहर अंदर बाहर आना जाना होता था, ठीक है, तो वो क्या करते थे, उन्होंने दो लैडर्स का इस्तेमाल किया था, ठीक है। तो दो लैडर का मतलब हो गया सीढ़ियाँ, तो उन्होंने दो लैडर्स बनाई हुई थी जिनको वो लगाते थे जब वो भी अंदर बाहर उन्हें जाना होता था, ठीक है। और जब जब उनका काम हो जाता था वो लैडर को हटा देते थे, और बिना लैडर के वो उनकी जो छोटा सा जो उन्होंने अपना खुद का फॉरेस्ट एरिया यानी कि जो भी एक स्पेस बना ली थी उसके अंदर कोई भी नहीं घुस पा घुस सकता था। And if they did come down they would still be on the outside of my outer wall. अगर गलती से कोई घुस भी गया तो भी वो उनके केव के अंदर नहीं पहुंच पाएगा, तो भी वो उनके आउटर वॉल तक ही के बाहर ही रह जाएगा। Thus I took all the steps necessary for my own protection, and it will be seen at length that they were not altogether without just reason, though I foresaw nothing at that time more than my fear suggested to me. तो यहाँ पर क्या हुआ, तो उन्होंने बोला कि इसी वजह से उन्होंने ये जो नेसेसरी प्रोटेक्ट स्टेप्स थे अपनी खुद के प्रोटेक्शन के लिए, ये सब अपनाए थे, ठीक है, जिसको भी देखा जा सकता था बहुत दूर से, ठीक है। और इसका रीज़न सिर्फ ये था बनाने का कि उनका जो फियर था, उनका जो डर था वो बहुत ज़्यादा बड़ा था, ठीक है, और उनको ये लगता था कि मेरे को कोई मार ना दे। तो ये सारे जो थॉट्स थे वो इतने ज़्यादा बड़े थे कि उन्होंने खुद के लिए ही एक इतना बड़ा प्रोटेक्शन का जो जाल था वो पूरा बना के रखा हुआ था। तो स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर का एंड था। I hope आप सभी को एक्सप्लेनेशन अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम इस चैप्टर के Question Answers पर चलेंगे। तो आइए चैप्टर के Question Answers को करने, करते हैं। तो अब हम चलते हैं इस चैप्टर के Question Answers पर। तो आइए, number these events in the order in which they occurred in the story. तो जो भी इवेंट्स हैं हम एक्सरसाइज में देख लेंगे। ये जो इवेंट्स हैं, ठीक है, लाइन से लगे हुए हैं। सबसे पहले आप इन सबके आगे ए बी सी डी लिख लेंगे, ठीक है, A B C D E F G H जहाँ तक भी आ रहा है वो पूरा लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम इसकी नंबरिंग करेंगे। तो नंबरिंग हम इस तरीके से करेंगे कि जो एफ होगा उसके आगे नंबर वन रहेगा, जो ए होगा उसके आगे नंबर टू रहेगा, जो ई होगा उसके आगे नंबर थ्री रहेगा, जो सी है उसके आगे नंबर फोर रहेगा, जो डी है उसके आगे नंबर फाइव रहेगा, और जो सिक्स है उस, सॉरी जो जी है उसके सामने नंबर सिक्स रहेगा, जो बी है उसके सामने नंबर सेवन रहेगा, और जो एच है उसके सामने नंबर एट रहेगा। तो आप सभी जो हैं इसको ध्यान से लिख लेंगे। एक बार मैं आपको इसमें भी समझा देती हूँ। अम, आपको इसको इस तरीके से करना है। सबसे पहले वन सेकेंड, सबसे पहले आप इनकी नंबरिंग कर लेंगे। कैसे? इस तरीके से आप इनमें ए लिख देंगे, ठीक है, फिर बी लिख देंगे, फिर सी डी ई एफ, इस तरीके से आप इनकी नंबरिंग कर देंगे। उसके बाद फिर इनके आगे ये जो हमने नंबर अभी आपको मैंने बताए वो सभी जो नंबर्स हैं इनमें आप आ, इनकी सीक्वेंस को असाइन कर देंगे। तो चलिए अब इसके आगे हम चलते हैं इस चैप्टर के Question Answers के ऊपर। When did Robinson see the print of a man's foot on the shore? तो रॉबिन्सन ने कब देखे थे मैन के फुट के निशान जब वो शोर पर थे? Robinson saw the print of a man's foot on the shore when he was going towards his boat about noon. तो जब वो अपनी बोट की तरफ जा रहे थे दोपहर के समय, तब उन्होंने देखा था एक आदमी के पैर का निशान। Why was Robinson terrified on seeing the footprint? Robinson एक, अ, जो फुटप्रिंट थे उनको देख करके क्यों डर गए थे? Robinson was terrified on seeing the footprint because he was alone on the island and the presence of another person was unexpected and unsettling. तो रॉबिन्सन जो थे वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे जब उन्होंने फुटप्रिंट देखे थे, क्योंकि वो उस आइलैंड पर अकेले थे और किसी और के होने की जो प्रेजेंस थी वो अनएक्सपेक्टेड थी और उनके लिए बिल्कुल भी अनसेटलिंग थी।
What terrible thoughts troubled Robinson's imagination when he went back to his cave? तो जब रॉबिन्सन अपनी केव में वापस चले गए थे तो क्या ख्याल उनके अंदर आ रहे थे? तो terrible thoughts troubled Robinson's imagination when he went back to his cave, fearing that if others found his presence they might harm him, destroy his resources and pose a threat. तो रॉबिन्सन के दिमाग में ये था कि अगर उनको कोई ढूंढ लेगा तो वो उन्हें नुकसान पहुंचाएगा, उनके जो रिसोर्सेज हैं यानी खाने पीने का जो साधन है उनको सबको डिस्ट्रॉय कर देगा और उनके लिए ख़तरा भी होगा। What happened when Robinson figured out that the footprint might be his own? तो जब रॉबिन्सन ने ये फिगर आउट किया कि ये जो फुटप्रिंट हैं ये मेरे हैं, तो क्या हुआ उसके बाद? When Robinson figured out that the footprint might be his own, he cheered him, it cheered him up a little, but he still had doubts about where he had trod. अब ये जो रॉबिन्सन है, जब इन्हें ये लगा कि हाँ ये तो फुटप्रिंट मेरे हो सकते हैं, तो ये सोच करके वो खुश हो गए थे, ठीक है। और फिर आ, उनके दिमाग में फिर भी थोड़े बहुत डाउट्स ये थे कि वो उस जगह पर आ, उनका एक ही पैर का निशान कैसे था। How did Robinson react when he realized that his foot was not so large by a great deal compared to the footprint on the shore? तो जब रॉबिन्सन को ये पता चला कि उनके जो पैर का जो उनका पैर है और जो फुटप्रिंट का निशान है वो इतना मैच नहीं कर रहा है, तो उनका रिएक्शन कैसा था? तो when Robinson realized that his foot was not so large compared to the footprint, he became nervous and filled with new imaginations, suspected the presence of other people on the island. तो यहाँ पर जब रॉबिन्सन को ये रियलाइज़ हुआ कि जो फुट है जो कि वहाँ पर बना हुआ है उनका खुद के फुटप्रिंट से मैच नहीं हो रहा है, मतलब जो तो उन ये वो बहुत ज़्यादा नर्वस हो गए, उनके अंदर दिमाग में बहुत सारे ख्याल आने लग गए और उन्हें ये भी लगा कि हो सकता है आइलैंड में और कोई भी रहता हो। Describe the second wall that Robinson built to make his habitation uh, more secure. तो सेकेंड वॉल के बारे में बताना है जो रॉबिन्सन ने बनाई थी, जो कि उन्होंने अपने घर के बाहर बनाई थी। The second wall Robinson built was in the shape of a semicircle, made thick with the piece of timber, cold ca- old cables and everything he could find. It had seven holes to plant muskets, and on the outside he thickened it with mud to about 10 feet thick. तो यहाँ पर जो सेकेंड वॉल उन्होंने बनाई थी अपने घर के बाहर वो सेमी सर्कुलर शेप की थी। उसको थिक करने के लिए उन्होंने टिम्बर के पीसेस लगाए थे, ओल्ड केबल से बांधा था, ठीक है, और उसके अलावा और भी जो भी सामान उन्हें मिल सक, सकता था उन सभी चीज़ों का यूज़ किया था। उसमें उन्होंने सेवन होल्स बनाए थे और उनमें मस्केट यानी बंदूक भी लगाई थी, ठीक है, और अंदर की तरफ से उन्होंने उस वॉल को थिक किया था और लगभग दस फीट मोटा उन्होंने उसको बनाया था वॉल को।
What was Robinson able to do in five or six years time? तो पाँच से छः साल के बीच में रॉबिन्सन uh, क्या कर पाए थे? In five or six years time Robinson had a small thick forest before his dwelling making it perfectly impassable. तो पाँच छः साल के समय में रॉबिन्सन जो थे उन्होंने एक छोटा सा थिक फॉरेस्ट अपने घर के बाहर बना लिया था, जिसको पास कर पाना बहुत ही मुश्किल था, मतलब इम्पॉसिबल था वो। अब आते हैं रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट के ऊपर। When I came to my cave, I ran into it like someone who is being followed. What had happened earlier? तो uh, ये जो रॉबिन्सन है वो कह रहे हैं कि जब मैं अपनी केव के पास आया तो मैं ऐसे अंदर दौड़ के गया जैसे कोई आ, किसी का पीछा कर रहा हो उस तरीके से। तो उस समय what had happened earlier, इससे पहले क्या हुआ था? तो Robinson had seen the print of a man's foot on the shore. तो इससे पहले रॉबिन्सन ने एक आदमी के पैर के निशान शोर पर देखे थे। Why did the speaker feel that he could have been followed? तो यहाँ पर जो रॉबिन्सन है उन्हें क्यों फील हुआ था कि उनका कोई पीछा कर रहा है? Robinson felt that he could have been followed because he discovered a clear footprint of a man on the shore when he was going towards his boat. तो रॉबिन्सन को ऐसा महसूस हुआ था कि कोई उनका पीछा कर रहा है क्योंकि उनको एक फुटप्रिंट के निशान जो थे वो मिले थे शोर पर जब वो अपनी बोट के पास जा रहे थे। What impact did this have on the speaker? Was he able to sleep? अब ये जो भी घटना हुई थी इसकी वजह से जो रॉबिन्सन थे उस उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा था, क्या वो सो पाए थे? तो it felt it left the speaker terrified and he could not sleep at night. तो इन सब इंसिडेंट की वजह से जो स्पीकर हैं यानी कि जो रॉबिन्सन है वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे और वो रात भर नहीं सो पाए थे। While these thoughts were rolling in my mind, I was very thankful that they did not see my boat. What thoughts were rolling in the speaker's mind? तो स्पीकर जो है यानी रॉबिन्सन जो है उनके दिमाग में क्या थॉट्स चल रहे थे? Concerns about his safety and security, especially if there were other inhabitants present. तो उनके दिमाग में कंसर्न्स थे अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए कि क्या उस आइलैंड पे और भी लोग रहते हैं या मौजूद हैं। Who is being referred to as they? यहाँ पर दे कौन है? They refer to potential inhabitants और visitors to the island. तो यहाँ पर दे हो गए या तो रहने वाले लोग या फिर जो उस आइलैंड में विजिट कर रहे थे। What would have happened if they had seen his boat? क्या होता अगर वो जो विजिटर थे वो उनकी बोट देख लेते? If they had seen his boat they might have searched farther for him. अगर वो उनकी बोट देख लेते तो वो उनके लिए और अंदर तक सर्च करने के लिए चले आते।
When I went down to the shore, it seemed certain that I could not have possibly been anywhere near the footprint. Why did the speaker go down to the shore? अब यहाँ पर स्पीकर है यानी रॉबिन्सन जो है वो शोर पे क्यों गए थे? The speaker went down to the shore to measure the footprint against his. तो वो जो रॉबिन्सन है वो शोर पर गए थे उन फुटप्रिंट के निशान को अपने पैर से मैच करने के लिए, मेजर करने के लिए। Why was the speaker certain that he could not have been near the footprint? अब ये जो रॉबिन्सन है वो क्यों सर्टन थे, उनको क्यों विश्वास था कि वो उस फुटप्रिंट के आसपास भी नहीं गए हैं? The speaker was certain he could not have been near the footprint because he could not have possibly been anywhere near the footprint. तो यहाँ पर जो स्पीकर है यानी जो रॉबिन्सन है उनको ये यकीन इसलिए था क्योंकि वो उस उन फुटप्रिंट के आसपास भी उस दिन नहीं गए थे। What did the speaker discover after this? इसके बाद जो रॉबिन्सन है उनको क्या पता चलता है? The speaker discovered that the footprint was not his, raising new fears of potential inhabitants. अब जब उन्हें ये पता चलता है कि ये फुटप्रिंट उनके जैसे मैच नहीं कर रहे हैं तो उनको डर शुरू हो जाता है कि हो सकता है यहाँ पर और भी कोई लोग रहते हों। अब चलते हैं इस चैप्टर के लास्ट सेगमेंट पे जो कि है think and answer. Robinson Crusoe had been stuck on that island for many years. When he saw the footprint on the shore, he was terribly afraid. Don't you think he should have been happy that he may finally be able to speak to someone? Give reason for your answer. तो जो रॉबिन क्रूसो हैं ये बहुत सालों तक आइलैंड पर अटके रहे थे, ठीक है, स्टक रहे थे, अटके रहे थे। और जब उन्होंने एक फुटप्रिंट के निशान देखे तो वो डर भी गए थे। तो क्या आपको लगता है कि आ, आ, क्या आपको नहीं लगता कि उन्हें तो खुश होना चाहिए था कि फाइनली उन्होंने किसी के पैर के निशान देखे हैं? तो यहाँ पर हमें आंसर देना है। तो आंसर में लिखेंगे, while Robinson might have yearned for companionship, the fear of the unknown and potential threats on a deserted island could have overridden the joy of encountering someone. Survival instincts often prioritize caution over immediate connection. तो यहाँ पर जो रॉबिन्सन है उनको कंपेनियनशिप यानी साथ की तो आवश्यकता थी ही, उनको लगता था कि उनके साथ कोई हो, पर क्योंकि वो उस आइलैंड में वो अकेले थे, वो डिजर्टेड आइलैंड था यानी उस आइलैंड में कोई नहीं रहता था, तो उनके लिए ये एक खतरे का भी साइन था और इस वजह से भी वो बहुत ज़्यादा खुश, मतलब वो अपनी खुशी नहीं दिखा पा रहे थे, मेनली वो डरे हुए थे। और क्योंकि वो डरे हुए थे, वो अपने आप को, वो ज़िंदा रहना चाहते थे, तो उनकी प्रायोरिटी क्या थी? उनकी प्रायोरिटी थी ज़िंदा रहना, और इसी वजह से वो किसी ऐसे इंसान के साथ कनेक्शन नहीं बनाना चाहते थे। What ridiculous decision people take when they are filled with fear. It takes away their power of thinking. Do you agree with this statement? Why or why not? तो क्या रिडिकुलस जो जो रिडिकुलस डिसीजंस जो पीपल लेते हैं जब वो डर जाते हैं तो इनकी वजह से उनकी सोचने की जो क्षमता है वो ख़त्म हो जाती है। क्या आप इस स्टेटमेंट से अग्री करते हैं? क्यों? उसका हमें रीज़न भी देना है। तो yes I agree with the statement fear can cloud judgement and lead to impulsive और irrational decision hindering logical thinking. तो हाँ, ये जो स्टेटमेंट है इससे हम अग्री करते हैं क्योंकि डर की वजह से हम बहुत सारे चीज़ों को जज करना शुरू कर देते हैं जिसकी वजह से हम इरेशनल डिसीजंस लेते हैं और हमारी जो लॉजिकल थिंकिंग है वो भी ख़त्म होती चली जाती है। The fear of danger is 10,000 times more terrifying than danger itself. Has this ever happened with you? Write about a similar incidents happened, uh, experienced by you. तो ये जो fear of danger है दस गुना ज़्यादा होता है एक्चुअल डेंजर से। तो क्या अभी कभी आपके साथ कोई ख़तरा हुआ है? तो अपना अगर आपके पास कोई ऐसा सिमिलर इंसिडेंट हुआ है तो अपना एक्सपीरियंस लिखना है। तो इसमें आपका खुद का पर्सनल रिस्पॉन्स रहेगा। सॉरी, ये नंबर थ्री रहेगा, ठीक है, यहाँ पर गलती से टू हो गया है तो आप इसको थ्री कर लेंगे। इसका खुद का आंसर लिखेंगे और अगर नहीं लिखना है तो आप ना भी लिखें, ये आपकी पर्सनल चॉइस है। Each time Robinson Crusoe had a doubt, his mind had too many opposing thoughts. Do you think we can take good decisions when our mind is not focused? Why do you think so? तो हर समय जब रॉबिन्सन के दिमाग में डाउट आता था तो उसके दिमाग में बहुत सारे ऑपोजिट थॉट्स भी आते थे। तो क्या ये सही है कि जब हम फोकस्ड नहीं होते हैं तो क्या हम सही डिसीजन ले पाते हैं? तो इसका हमें रीज़न भी देना है। A focused mind is important for good decision making. When the mind is filled with opposing thoughts and uh, doubts, it can lead to confusion, indecision and possibly poor choices. तो यहाँ पर जो focused mind है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है डिसीजन लेने के लिए, ठीक है। और जब दिमाग में opposing thoughts या फिर doubts भरे हुए होते हैं, इसकी वजह से confusions होते हैं, हम decision नहीं ले पाते हैं और गलत choices भी ले लेते हैं। Robinson Crusoe survived on the island for many years. What does this tell us about him? तो ये जो रॉबिन्सन है ये बहुत सालों तक एक आइलैंड पर ज़िंदा जीवित रह पाए थे, ठीक है। तो इनसे इस बात से हमें इनके बारे में क्या पता चलता है? तो Robinson Crusoe survival on the island for many years showcases his spirit, resourcefulness and adaptability. It suggests that he possessed the skills and determination necessary to sustain challenging circumstances. तो यहाँ पर इसका मीनिंग है कि रॉबिन्सन जो है वो जो जब सर्वाइव किया उन्होंने बहुत सालों तक एक अबैंडन्ड आइसोलेटेड आइलैंड पे, तो इससे हमें ये पता चलता है कि वो बहुत ज़्यादा स्पिरिटफुल हैं, यानी बहुत ज़्यादा उनमें क्षमता है, बहुत रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं और किसी भी कंडीशन में आसानी से ढल जाते हैं। इससे हमें ये भी पता चलता है कि उनमें इतनी स्किल्स हैं और डिटर्मिनेशन है कि वो ऐसी चैलेंजिंग सिचुएशंस में खुद को ज़िंदा रख पाएँ। स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर का एंड था। चैप्टर का वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने सभी फ्रेंड्स तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you.